Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप हिंदी में किसी के पास मैसेज सेंड करना चाहो, मैसेज से बात करना चाहो हिंदी में, तो किस तरीके से आप हिंदी चैटिंग कर सकते हो अपने WhatsApp में अपने कीवर्ड को चेंज करके। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बनी रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और जान लेते हैं कि इंग्लिश कीवर्ड को कैसे हम हिंदी कीवर्ड में चेंज करके किसी के पास WhatsApp चैटिंग हिंदी में कर सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने WhatsApp ऐप को कुछ इस तरीके से ओपन कर लेना है और WhatsApp ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको किसी एक चैट को इस तरीके से ओपन कर लेना है। Then उसके बाद यहाँ पर आपको मैसेज के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और मैसेज के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको कीवर्ड में एक सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, या तो हो सकता है आपके इमोजी का ऑप्शन देखने को यहाँ पर नीचे मिलता हो, तो इसी पर आप 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे फ्रेंड्स, तो इस तरीके से सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसी सेटिंग्स के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना। अगर आपका सेटिंग्स का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो इसी पर आपको क्लिक कर लेना। बट अगर आपका यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन नहीं देखने को मिल रहा है तो इमोजी वाले ऑप्शन पर 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे, दबा के रखेंगे, तो यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन इसी तरीके से देखने को मिल जाएगा, तो उसी पर आपको क्लिक कर देना है। सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक लैंग्वेज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फर्स्ट नंबर पे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। लैंग्वेज के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ऐड कीवर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, या तो नीचे हो सकता है आपके स्मार्टफोन में ऐड कीवर्ड का ऑप्शन देखने को मिलता हो, तो इसी ऐड कीवर्ड के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। Then उसका फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको हिंदी भारत का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बट अगर आपके स्मार्टफोन में यहाँ पर हिंदी इंडिया देखने को मिल रहा है इंग्लिश में लिखा हुआ, तो उसी पर आपको क्लिक कर लेना। अगर आपका हिंदी भारत या हिंदी इंडिया यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हो हिंदी इंडिया या हिंदी भारत, इस तरीके से लिखकर यहाँ पर जब सर्च करेंगे फ्रेंड्स तो हिंदी भारत ऑप्शन आ जाएगा, तो इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। Then उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर पर इस तरीके से क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एकदम अपने कीवर्ड को हिंदी में करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इस हिंदी वाले ऑप्शन पर भी क्लिक कर लेना है। Then उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आप स्क्रॉल करके इधर साइड में आएंगे तो यहाँ पर आपको एक संक्षिप्त का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर भी आपको क्लिक कर लेना है। Then उसका फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको नीचे एक डन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी डन के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब डन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका हिंदी में कीवर्ड हो जाएगा आपके WhatsApp में। अब यहाँ से आपको बैक हो जाना है। अब बैक होने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आप मैसेज के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका कीवर्ड को हिंदी में चेंज करने के लिए यहाँ पर आपको एक आइकन देखने को मिल जाएगा ब्राउजर की तरह, इसी पर आपको क्लिक करना है 2 से 3 बार इस तरीके से, तो आपका कीवर्ड यहाँ पर हिंदी में हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा कीवर्ड हिंदी में हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप अपने WhatsApp में हिंदी में अगर चैटिंग करना चाहो या मैसेज करना चाहो तो इसी तरीके आप अपने कीवर्ड को इंग्लिश से हिंदी में चेंज करके यहाँ पर हिंदी में मैसेज कर सकते हो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।